गुड मॉर्निंग, उम्मीद है आप लोग सब अच्छे होंगे। तो आज का जो हमारा वीडियो है इसमें हम आपको बताएंगे कि अगर आपके पास कोई Photo है और उसमें से आपको background Remove करना है, या बहुत से लोगों की Photo है, ग्रुप ऑफ पीपल हैं, एक Photo में आठ दस लोग हैं, आपको उन आठ दस लोगों में से किसी एक को हटाना है, उसकी logo file बनानी है, तो वो कैसे बनाई जाती है। या मैं और सिंपल तरीके से बता दूं कि अगर आप कोई थंबनेल बना रहे हैं, यूट्यूब का थंबनेल जो बनाया जाता है वो अगर आप बना रहे हैं तो उसमें हमें Photo जो चाहिए होती है, जो इमेज चाहिए होती है, वो डॉट पी एन जी का फॉर्मेट चाहिए होता है। पी एन जी जो होता है वो logo फॉर्मेट होता है। तो वो logo पिक्चर कैसे बनाई जाती है, तो आज इस वीडियो में हम आपको वही बताएंगे। और बहुत ही ईजी है, विद इन अ सेकेंड से काम हो जाता है, कोई हैवी सॉफ्टवेयर यूज़ नहीं हुआ है, अडोब फोटोशॉप, कोरल ड्रॉ या पिकासा वगैरह कुछ नहीं। सिंपल एक आप मोबाइल से ही कर सकते हैं। PicsArt नाम की एक ऐप आती है, बहुत ही फेमस ऐप है ये और सबके एंड्रॉयड मोबाइल में चल जाती है ये। उसका ही एक फ़ीचर है जो काफ़ी आपका टाइम भी बचा सकती है और आपकी ये Photo भी बना सकती है। शुरू करने से पहले प्लीज़ एज यूजुअल जो मैं कहता हूँ, आप इस पेज को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें अपडेट्स पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। ये हमारी पिक्चर खुल गई है जिसको हम background Remove करना चाहते हैं या इसमें से कोई एक कैरेक्टर को हम किनारे करना चाहते हैं, मतलब उसका हमें आपको इसकी logo फॉर्मेट बनाना है। ये सब जानते हैं आप, सब मार्वल कैरेक्टर्स हैं। तो पहले हम क्या करते हैं, इसको पहले हमने अपनी ऐप जो PicsArt है उसमें हमने इसको खोल लिया। बहुत ही इजी है, एक बार में आप देख लेंगे समझ जाएंगे। ये जब हमने इसको ऐप में खोला, आ, ये देखिए आप ये खुल गई। अब इसमें जा कर के हमने टूल्स जो इसका ऑप्शन है, ये टूल्स को सिलेक्ट किया और इसमें हमने इसको ये क्रॉप क्लिक करके इनको हमने क्रॉप कर लिया, ओके कर दिया। अब हमें इसको सिर्फ इनका हमें पीएनजी फॉर्मेट चाहिए, मींस खाली इसका हमें logo फॉर्मेट चाहिए। तो इसके लिए हमने कटआउट वाले पे क्लिक करके पर्सन पे क्लिक कर दिया। देखिए इसमें बहुत से ऑप्शन है, हमें पूरा चाहिए तो हमने पर्सन पे क्लिक कर दिया। तो देखिए ये पूरा पर्सन जो है ये इनका क्रॉप हो गया। ये देखिए इनका पूरा सिलेक्ट हो गया, क्रॉप नहीं ये पूरा सिलेक्ट हो गया। ये देखिए आप चेक कर लिए कि ये पूरा आपका एकदम, ये देखिए कोने कोने से एकदम। कभी-कभी होता है कि कुछ छूट जाता है तो आप टूल्स दिए गए हैं उसमें आप खुद मैनुअली भी कर सकते हैं, लेकिन परफेक्ट देख लीजिए इसमें एकदम परफेक्टली ये पूरा सिलेक्ट हो गया है।
बाकी आप जब ये सॉफ्टवेयर यूज़ करेंगे, आप ये एप्लीकेशन यूज़ करेंगे, आप खुद कर लेंगे, बहुत ईजी होता है। मैंने सिर्फ आपको तरीका बताया कि कैसे करा जाता है। अब ये पूरा करने के बाद आपने इसको सेव कर लिया, इस पर क्लिक करके माई गैलरी पर जाके आप इसको सेव कर लेंगे। आपने खुद समझ गए होंगे ये कितना छोटा काम है, मुश्किल से पाँच से दस सेकंड लगेंगे खाली क्रॉप करने पर। इसमें तो चार लोग हैं, अगर आपकी कोई फैमिली फ़ोटो है तो भी आप आठ दस लोग में से किसी को हटा सकते हैं। और दूसरी चीज़, प्लीज़ इस एप्लीकेशन को चलाने से पहले नेट बंद कर दिएगा, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा एड्स आते हैं, कोई इंसान परेशान हो जाता है, तो इतना ध्यान रखिएगा। तो ये देखिए मैंने इसको अपनी गैलरी में सेव कर लिया है, ये आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी। अपनी गैलरी में जा करके PicsArt वाला एक फोल्डर बन जाएगा, उसी फोल्डर के अंदर ये आपकी फ़ोटो सेव हो गई है। इसमें तो खैर आपको नहीं दिखे, दिखेगी। अगर आप इस Photo को अपने मेल पे भेजेंगे, नेट पे भेजेंगे, तो जब आप खोलेंगे उसे तो पूरी आपको उसका background क्लियर दिखेगा और वो डॉट पी एन जी फॉर्मेट होगा। ये देखिए इसका आपने फोल्डर खोला PicsArt वाला, ये देखिए आपने ये इमेज देखी इनकी, ये देखिए ये पूरा background क्लियर है इनका। और आप इसका जब एक्सटेंशन चेक करेंगे तो ये डॉट पी एन जी हो गई, मीन्स logo फॉर्मेट। तो आई होप ये बहुत ही, मेरे हिसाब से तो बहुत ही ईजीएस्ट वे है जिससे आप किसी भी Photo को चेंज कर सकते हो, उसका background चेंज कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो या कोई भी परेशानी हो इसमें तो प्लीज़ आप पूछ सकते हैं। And thanks a lot for watching this video. Thank you.